बॉलिवूड अधाकारा उर्वशी रोतेला पिछले कुछ समय से सुर्खियों में बनी हुई है अभिनेत्री कभी क्रिकेटर रिशव पंत के साथ चल रही अपनी कोल्ड वार को लेकर चर्चा में बनी रहती है तो हाली में वह पाकिस्तानी गेंदबाज नसीम शाह से जुड़ी एक वीडियो की वज़े से सुर्खियां बटो रही थी अब एक बार फिर उर्वशी ने अपने नए पोस्ट से खलबली मचा दी है जी हाँ उर्वशी सोशल मीडिया पर चर्चा का विशय बनी हुई है और वज़ा है उनका लेटेस्ट पोस्ट अभी नेत्री ने अपने लेटेस्ट पोस्ट में कुछ ऐसा कह दिया है जिसकी चारों तरफ चर्चा हो रही है आपको बता दें कि बॉलेवोड एक्टरेस उर्वशी रोतेला पिछले कुछ समय सी लगता टीम इंडिया के हर मैच को देखने के लिए पहुँच रही है जैसे ही वह पहुँचती है भारतिय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज रिशव पंत भी चर्चा में आ जाते हैं रिशव पंत भी टीम इंडिया का हिस्सा है इस बीच एक्टरेस उर्वशी रोतेला ने भी इंस्टाग्राम पर तस्वीरे शेर कर लिखा है कि वह भी Australian पहुँच गई है उनकी एक दो पोस्ट में किसी की रुसवाई का दर्द भी झलका है। आपको बता दें कि उर्वशी ने कई तस्वीरे शेर की हैं जिसमें वह फ्लाइट में बैठे दिख रही हैं। दिल की बात मानते हुए आस्ट्रेलिया जाने की बात लिखने के बाद उर्वशी यही नहीं रुकी। उर्वशी रौतेला ने दिल की बात करते हुए फ्लाइट से आस्ट्रेलिया पहुँचने की बात के साथ तस्वीर पोस्ट की वैसे ही सोशल मीडिया पर हंगामा मच गया। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि इनी सब चीजों के बीच रिशव पन्त मेरा पीछा छोड़ो जैसा स्टेटमेंट दे चुके हैं। लेकिन उर्वशी रौतेला हर उस मैच को देखने पहुँच रही हैं जहां रिशव पन्त होते हैं। अब एक बार फिर उर्वशी रौतेला आस्ट्रेलिया पहुच गई हैं। उन्होंने कई तस्वीरे भी शेयर की हैं जिसमें वह फ्लाइट में बैठी दिख रही हैं। कई लोग उर्वशी पर रिशव पन्त का इस तरह से पीछा करने को लेकर निशाना साध रहे हैं। वहीं कई कह रहे हैं कि क्या वाकई उर्वशी रौतेला रिशव पन्त के प्यार में इस तरह से डूबी हुई हैं। खैन उर्वशी रोतेला किसी भी आलोचना की परवाह नहीं कर रही है। अब रिशव पंत और उर्वशी रोतेला का आगे पीछे आस्ट्रेलिया पहुँचना महज एक संयोग है या कुछ और इसका फैसला तो वक्त ही करेगा। नेकिन एक्ट्रेस की जानकारी देने के बाद सोशल मीडिया पर उर्वशी रोतेला और रिशव पंत ट्रेंट करने लगे। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही देश और दुनिया से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें दवी ओबी इंडिया।